खरगे फढ़गे का नाम नहीं जानता है, जानबों ने करते थे कॉंग्रेस का वो राष्टी अध्यक्स हैं, खरगे जा, तो नितिश कुमार ने किया है, आज इंडिया गटवंदन जो नाम पड़ा, नितिश कुमार ने संजोजग का काम किया, सारे लीडरों को जितना छितर सब को एकठा किया, बार बार बैठक करवाने का कोशिश किया, और बैठक हुई, अब जहां तक सवाल है, ये सब जो बात उठती है, तो ये बात नहीं उठना चाहिए, ये जो उठ रही है, अभी तो इनका नितिश कुमार का चेहरा है, निर्विवाजित है, सब कुछ है, एक तो हम ये की बात कहते है, कांग्रेस के खिलाप में लोगों ने, आम पबलिक ने, इसलिए महागाई था, महागाई के खिलाप में ये भाजपा को लाया, आरदार नेरेंद्र मोदी जी को प्रधान मुंत्री बनाया, फिर उसका कहीं पाचान है, जो धंदा करते आया, व कांग्रेस पर विश्वास रखने लागा ही नहीं, उनके ही बिरुद में भाजपा को लाया गया, अब भाजपा ने महागाई को चरन सिमा पर ले दिया, इन्होंने और खतम कर दिया, कर दिया, ताब उसी को क्यों चुना जाएगा, किसी नए चेहरा को उन चुनना चाहिए भाजपा को समाफ्त करने के लिए, उसके विरुद में जब तक नितिश्क मारको नहीं मानेगा, नहीं चुनेगा, नहीं होगा, ये मामता बर्रण जी बोल दी, और कोई बोल दिया, इसलिए बोल दीया, साथ ही में बेठे उठे हैं, सांसद उभी सांसद यु भी, मंत्री ह वो सांसत इस तरफ बैठने के कारण एका एक चेहरा उबरता ना लगता कि हम नितिस्क मारा है तो साथे बैठने तो कुछ बुझवे नहीं करता है मुखमंति को कोई तकलीप नहीं है वो निर्वादित आदमी है उनको प्रधान मंत्री बनावे किने बनावे उनका अभियान ह है भाजपा को उखार प्रगाओ पबलिक नहीं मानेगी खरगेफ़गे का नाम नहीं जानता है अभी नाम बोले है तो हम सुने है जानबों ने करते कांगरेश का राश्ची अध्यक्ष है खरगे जी ता आप बोले तो हम जान गए उनको कोई नहीं जानता है भड़े मुख को जानते होगे आम पब्लिक नितिष्क मार को जानता नितिष्क मार प्राइमनिस्टर बढएंगे और सब कोई नितिष्क मार को जानता है